सो, आज की इस video में आपको बदलना हो redmi 9 power phone में private album में से delete huye photo video को रिकवर कैसे करें। चलिए उसमें आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना गैलरी ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद मैं अपना private album यहाँ ओपन कर लेता हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ मैं अपने private album का पैटर्न डाल देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो डालने के बाद यहाँ देख सकते हो हमारे private album में अभी एक भी फ़ोटो नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम अपने private album में कुछ फ़ोटो ऐड कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ से मैं अपने private album में कुछ फ़ोटो ऐड कर लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ से हम ये वाला फ़ोटो चूज़ कर लेते हैं और ये वाला मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये वाला सेलेक्ट कर लिया और ये वाला सेलेक्ट कर लिया और मैं यहाँ आ जाता हूँ ऐड टू एल्बम में। जी हाँ दोस्तों, और इस फ़ोटो को हम private album में डाल देते हैं। तो सॉरी, इसको मैं कट कर देता हूँ और private album में डाल देता हूँ। तो यहाँ मैं private album में ये फ़ोटो डाल देता हूँ और यहाँ ओके कर देता हूँ। अभी ये तीनों फ़ोटो हमारे private album में चला गया। जस्ट तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो जैसे कि मैं अपना private album यहाँ ओपन कर लेता हूँ, तो जैसे स्वाइप कर लेता हूँ और private album का यहाँ मैं पैटर्न डाल देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, डालने के बाद यहाँ देख सकते हो हमारे private album में यहाँ तीन फ़ोटो आ चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा लाइव। जी हाँ दोस्तों, अब अपने private album में फ़ोटो मैं डिलीट कर दूंगा, उसके बाद रिकवर करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ से मैं अपने private album में से फ़ोटो डिलीट कर देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, तीनों। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लिया और यहाँ मैं डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हो और यहाँ मैं डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ। डिलीट पे क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ डिलीट का ऑप्शन आ चुका है, तो हम यहाँ डिलीट पे क्लिक कर देते हैं। तो डिलीट पे क्लिक करने के बाद यहाँ देख सकते हो हमारे private album में से ये फ़ोटो डिलीट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हो हमारे प्राइवेट में से सारे फ़ोटो डिलीट हो चुके हैं। अब दोस्तों जो भी हमारे private album में से फ़ोटो डिलीट हुआ है उसको कैसे रिकवर किया जाएगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो उसको क्या करना होगा, आपको यहाँ से इसको क्लियर कर देना। तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। क्लियर करने के बाद आपको अपना गैलरी ओपन कर लेना है और गैलरी ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ एल्बम्स में आ जाना है और आने के बाद यहाँ आपको देखने को मिलेगा डस्टबिन। तो आपको यहाँ डस्टबिन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ डस्टबिन पे क्लिक कर देते हो, अब दोस्तों यहाँ देख सकते हो आपके private album में से जो भी photo video delete हुआ है सब यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आपको जो भी फ़ोटो रिकवर करना है आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो ये फ़ोटो मैं रिकवर कर लेता हूँ और मैं अपने private album का यहाँ पैटर्न डाल देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो आपको भी डाल देना है और डालने के बाद यहाँ देख सकते हो ये फ़ोटो यहाँ आ चुका है। आपको इस पर क्लिक कर देना, ये फ़ोटो रिकवर हो जाएगा और इस पर भी क्लिक करके इसको रिकवर कर देना। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ देख सकते हो हमने जितने भी private album में से हमने फ़ोटो डिलीट किया था सब यहाँ डस्टबिन में आ जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हो। आपको जो भी फ़ोटो को आपको रिकवर करना है बस आपको उस पर क्लिक कर देना और आपको अपने पैटर्न यहाँ डाल देना। जी हाँ दोस्तों, private album का डालने के बाद से आपका ये फ़ोटो रिकवर हो जाएगा इस पर क्लिक करके। मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो अपना private album यहाँ ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद अपना private album का पैटर्न डाल देता हूँ। डालने के बाद देख सकते हो हमारे private album का जो भी photo video delete हुआ था सब यहाँ रिकवर हो चुका। सो आप यहाँ देख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो इसी तरह दोस्तों आप भी अपने redmi 9 power phone में private album में से जो भी photo video delete हुआ है इसी तरह दोस्तों आप इसको रिकवर कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ याद रखना, आपका नेट ऑन रहना चाहिए। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में।